हेलो ऑल, मैं Prem Chandra आप लोगों का इस यूट्यूब चैनल में, JDI इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। और आज हम बात करेंगे, हम लोग कहाँ पे पहुँच चुके थे। लास्ट टर्न तक हम लोगों ने ये देखा था कि मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम, जिसको मैंने एमसीटी नाम दिया था, वो एमसीटी क्या था, किसके बारे में एमसीटी क्या थी, तो हम एक बार फिर से आपको बता देते हैं। एमसीटी के बारे में हम बात कर रहे थे। तो मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम ये कहती है, इसके दो पार्ट मैंने कर दिए कि अगर कोई भी sequence बाउंडेड हो और इंक्रीजिंग हो, बाउंडेड एबव हो और इंक्रीजिंग हो, तो sequence हमारा कन्वर्ज करेगा और अपने सुप्रीमम पे कन्वर्ज करेगा। ये हम लोग देख चुके थे। ये पहला स्टेटमेंट है मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम का। सेकेंड स्टेटमेंट मेरे पास आता है कि अगर कोई भी sequence मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो और बाउंडेड बिलो हो तो हमारे पास ये sequence भी कन्वर्जेंट होगा और ये अपने इन्फिमम पे कन्वर्ज करेगा। ये पार्ट है मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम पे। वैसे जनरली हम लोग कहा करते हैं कि कोई भी sequence अगर मोनोटोनिक है तो अगर बाउंडेड है, मोनोटोनिक एंड बाउंडेड है तो कन्वर्जेंट होगा, और कन्वर्जेंट होगा तो बाउंडेड जरूर होगा। तो हमारे लिए ये थ्योरम का यूज हम कर रहे थे, लेकिन इसका जो ड्रॉबैक था उस ड्रॉबैक के बारे में भी हम लास्ट टर्म पे बात किए हैं। मैंने आपसे कहा था कि इसका ड्रॉबैक ये है कि अगर कोई भी sequence मोनोटोनिक नहीं है तो हम ये मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम नहीं लगा पाते हैं, तो वो sequence छूट जाते हैं, तो उन sequence में अप्लाई नहीं कर पाते हैं। पहला ड्रॉबैक हुआ। दूसरा ड्रॉबैक ये है कि आ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर sequence को आप बहुत ईजिली वे में ये देख सकते हैं कि वो मोनोटोनिक है या नहीं है। तो मोनोटोनिक देखना भी मेरे लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क है और बाउंडेड देखना भी मेरे लिए डिफ़िकल्ट टास्क है sequence में। तो sequence में बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको अगर आप नहीं बता सकते हो, नहीं सॉल्व कर सकते हो, तो हम मेथड टू मेथड चलते हैं। तो हमारे लिए जो इसकी आज प्रैक्टिस है, मैं आज दो क्वेश्चन आपके लिए प्रैक्टिस लेके आया हूँ और फिर से इस मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम का। क्या कहती है कि आपको इंक्रीजिंग हो, बाउंडेड एबव हो तो कन्वर्जेंट जरूर होगा, या फिर डिक्रीजिंग हो, बाउंडेड बिलो हो तो कन्वर्जेंट जरूर होगा। तो दिया हुआ sequence आपके सामने जब भी होगा तो दिए हुए sequence में हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास जो दिया हुआ sequence है उस sequence को हम सबसे पहले ये देखेंगे कि ये मोनोटोनिक इंक्रीजिंग है या मोनोटोनिक डिक्रीजिंग है। इसके बाद हम मोनोटोनिक इंक्रीजिंग हो जाता है तो हमारा जो टास्क है, दूसरा जो टास्क रह जाता है उसको बाउंडेड एबव दिखाना रह जाता है। अगर बाउंडेड एबव हो गया तो वो कन्वर्जेंट करेगा। तो कभी भी कोई क्वेश्चन आपको दिया गया हो तो क्वेश्चन में सबसे पहले हम देखते हैं कि डेफिनेशन अप्लाई कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। बैक से हम सैंडविच थ्योरम भी आ, पढ़ ली थी, तो सैंडविच थ्योरम हमने अप्लाई कर पाई है कि नहीं कर पाई है। अगर नहीं कर पाते हैं, इसके बाद हमने ratio test of the sequence भी देखा है अपने बैक लेक्चर में। तो रेशियो टेस्ट है, रूट टेस्ट है, इन सभी root test for the sequence, ratio test for the sequence, series का नहीं sequence का भी हम लोग टेस्ट पढ़ते हैं, रेशियो टेस्ट और रूट टेस्ट। तो वो रूट टेस्ट और जो रेशियो टेस्ट है वो अप्लाई अगर होता है नहीं होता है तो हम आगे बढ़ते चले आते हैं। हमारी कहानी यहाँ तक पहुँचाती है। एक और हमने टेस्ट पढ़ा था जो अच्छा टेस्ट था, जिसको हम लोग सैंडविच थ्योरम से नाम से जानते हैं, वो सैंडविच थ्योरम भी हम अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर हम नहीं कर पाते, वहाँ पे क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाते, क्योंकि ऐसे भी हमारे sequence में ऐसे बहुत से क्वेश्चन हैं जिनको सॉल्व करना मेरे लिए बड़ा डिफिकल्ट टास्क है, तो हम ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो हम इसके बारे में देखते हैं। तो ये जो भी लोग ये लेक्चर देखेंगे, हम उनसे कहेंगे जो IIT JAM और CSIR NET inspiring student हैं, उनके लिए ये क्वेश्चन है और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके सामने लेके आएंगे धीरे धीरे करके। तो आप देखिएगा, आज मैं दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यहाँ पे, और कैसे करते हैं और इनकी स्ट्रेटजी क्या है और कैसे हम सॉल्व करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर वन हमारे लिए है, ये मेरा क्वेश्चन बना है, let x one is equal to eight and x n plus one equal to one upon two x n plus two for all n belongs to natural number, is this convergence? Okay, क्या ये कन्वर्जेंस sequence है? ये पूछा गया क्या ये कन्वर्जेंस sequence है या नहीं है। हमारे पास ये sequence दिया गया x one is equal to eight, x n plus one equal to one upon two, x n plus two for all n belongs to natural number. अच्छा, अब ऐसे मैं बता देता हूँ, ये मैंने क्वेश्चन जो बटले की एक्सरसाइज से उठाया है। आ, कई बहुत प्यारी प्यारी बुक हैं जो आप पढ़ सकते हो। उस बुक में आप जो है क्वेश्चन निकाल के अपने मन से क्वेश्चन निकालिएगा। देखिए, पढ़ना और एग्जाम निकालना, बीएससी का एग्जाम देना, एमएससी का एग्जाम देना, ट्वेल्थ पढ़ना, एलेवेंथ पढ़ना, डिफरेंट वे है। एग्जाम निकालना, IIT JAM, CSIR NET, IIT JEE, UPSC, कोई भी इंडिया लेवल जो एग्जाम है उनको आप क्रैक करने के लिए आपको कंसंट्रेट होके मेथड पढ़नी पड़ेगी, बुक्स पढ़नी पड़ेगी। और जो भी मेरे स्टूडेंट कहीं भी आ, आ, मेरे पास पढ़ते हैं तो मैं ज़रूर उनको प्रेफर करता हूँ कि आप जो है आ, बुक पढ़ना ज़रूर सीखिए। तो मैं आपको बुक का रेफरेंस भी दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन बर्डले का क्वेश्चन है, तो बर्डले की एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है sequence का, मोनोटोनिक कन्वर्जेंस sequence का। और देखते हैं हम कैसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि आप जब मैं आपको बताऊंगा यहाँ से क्वेश्चन है तो आपको और इंटरेस्ट होगा बुक पढ़ने में, और जब आप बुक पढ़ने लगेंगे तो आपको छोटी छोटी नॉलेज, आपका जो बेस है वो क्लियर होगा, आप बेस पे क्लियर होगा। और जब बेस क्लियर होगा तो आप चीज़ें सीख सकते हैं। जब बिना बेस के, जब तक आपका बेस क्लियर नहीं होगा, चीज़ें आपको आएंगी नहीं, तब तक आप बहुत अच्छा ग्रो नहीं कर सकते हैं। इसलिए हर किसी को सबसे पहले बेसिक पार्ट पे कंसंट्रेट होना चाहिए कि हम बेसिक पार्ट को कैसे सॉल्व करते हैं और बेसिक पार्ट है क्या, बेसिक बेस मेरा क्या है। जैसे ये क्वेश्चन लिखा हुआ है आपके सामने, यहाँ पे दिया है x one is equal to eight and x n plus one is equal to one upon two x n plus two for all n belongs to natural number. अच्छा, इस टाइप के जितने भी sequence हैं उनको हम लोग कहा करते हैं रिकर्सिव sequence. क्या कहा करते हैं? Recursive sequence. कभी भी रिकर्सिव sequence आ जाता है तो मुझे सबसे बड़ी मुसीबत यहाँ पे ये आती है कि यहाँ पे हम एक्स वन दिया है तो एक्स टू निकालें, एक्स थ्री निकालें। तो देखिए हम आपके सामने दो तीन वैल्यू निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पे आ, सबसे पहले तो कई लोगों का ये क्वेश्चन हो जाएगा कि सर हम ये कैसे जानें कि हम क्या अप्लाई करें। ठीक है, सबसे पहला कभी भी sequence या sequence हम पढ़ते हैं तो मुझे सबसे पहले क्वेश्चन में सबसे पहला डाउट यही होता है कि हम थ्योरी कौन सी अप्लाई करें, किस थ्योरी की बात करें। तो देखिए हम आपको बैक से ले चलते हैं।
बैक में मैंने आपको जब पहले लेक्चर में पढ़ाया है तो पहले लेक्चर में ये बताया है कि जो sequence है उस sequence की डिफिनीशन बताई है x n minus L less than epsilon for all n greater or equal to N naught. लेकिन उस डेफिनेशन को अप्लाई करने के लिए मुझे सबसे पहले हम एल गेस किया करते हैं, और जब एल गेस करके डेफिनेशन अप्लाई हो जाती है mod of x n minus L less than epsilon, तब हम कहते हैं एल इज अ लिमिट। मतलब हमें पहले तो गेस करना है एल, तो इस टाइप के sequence में मेरे लिए गेस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क है कि हम कैसे गेस करें डेफिनेशन को, तो इसलिए हम डेफिनेशन, अपनी मेन डेफिनेशन नहीं अप्लाई कर सकते हैं इस क्वेश्चन में। पहली प्रॉब्लम। दूसरी, आपने कहा नहीं रेशियो टेस्ट, रेशियो टेस्ट के लिए x n x n plus one चाहिए, तो अपान एक्स एन प्लस वन करोगे तो भी प्रॉब्लम, क्योंकि टू अपान एक्स एन आ जाएगा, तो आप रेशियो टेस्ट भी अप्लीकेबल नहीं है, यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये डिफिकल्टीज आ रही मेरे सामने, जैसे जैसे डिफिकल्टीज आ रही हैं वैसे वैसे हम आगे थ्योरी बढ़ते चले जाते हैं। तीसरी थ्योरम जो सैंडविच थ्योरम हमने आपको बताई, सैंडविच का क्राइटेरिया बताया, उसके लिए आपको दो sequence ऐसे चाहिए जो इसके इसके बीच में हो। ये भी ढूंढना इस क्वेश्चन में बहुत डिफिकल्ट टास्क है कि दो ऐसे sequence ढूंढो जो इसके इसके बीच में हो, और प्लस ऐसे ढूंढने हैं जो वाई एन अगर x n lies between y n और जेड एन है तो वाई एन की लिमिट भी हमारे लिए वही होनी चाहिए और जेड एन की भी लिमिट होनी चाहिए, तभी हम एक्स एन की लिमिट के बारे में कह सकते हैं। इसके मतलब हम ये थ्योरी जब अप्लीकेबल नहीं होती है, जब हम बैक से नहीं क्वेश्चन लगा पाते हैं, तो हम लोग आगे की बात करते हैं। तो हमारे पास क्राइटेरिया आया मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम। तो देखिए हमारा टास्क क्या है, हम लोग ये शो करने की कोशिश यहाँ करेंगे कि इस क्वेश्चन में जो x one is equal to eight दिया है, x n plus one is equal to one upon two, x n plus two दिया है, इसमें सबसे पहले मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम लगाने की कोशिश करते हैं। हमारी भी कोशिश है और ये कोशिश आपकी भी होनी चाहिए कि सबसे पहले हम आ, शो करने की कोशिश ये करें कि यहाँ पे जो sequence दिया है या फिर वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो जाए या मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग हो जाए। तो देखते हैं कौन कौन ये क्या होगा। तो हम सबसे पहले, लेकिन फिर से एक प्रॉब्लम है कि मोनोटोनिक इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग देखें कैसे, ठीक है। तो हमारे लिए सबसे पहले अगर मेरे पास यहाँ पे x one equal to eight दिया है और x n plus one, x n plus one equal to one upon two, x n plus two for all n belongs to natural number. Okay, इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, n equal to one यहां पे रख लेते हैं। जैसे n equal to one रखते हैं तो मुझे मिलेगा x2। देखिएगा x2 equal to one upon two, x one plus two equal to one upon two. X one की वैल्यू है आपको एट दी गई है, plus two equal to six, six आ गया। अच्छा, अगर हम यहाँ पे x1 और x2 को देखना चाहें तो मुझे यहाँ से ये पता चला है कि x1 जो है बड़ा है और x2 छोटा है, फिलहाल दो से, x1 greater than x2।
ठीक है, सबको दिख रहा होगा एक्स वन एट है, एक्स टू हमारा सिक्स फाइंड हुआ। इसके बाद हम एक्स थ्री भी फाइंड करके देखना चाहेंगे। X three equal to one upon two x two plus two equal to, इसमें एन इक्वल टू वन रखा तो हमें ये मिला था, एन इक्वल टू वन रखने से एन इक्वल टू टू पुट किया तो मुझे ये मिला है। तो one upon two into six plus two, you will get five. After then again you will get, अगर हम एक्स टू और एक्स थ्री को देखें तो मुझे पता चला है कि एक्स टू बड़ा है और एक्स वन पहले से बड़ा था, तो यहाँ से पता चल गया x one x two x three. अच्छा, ये अगर मुझे पता चल गया तो अब हम कहते हैं कि मान लिया यहाँ पे हम मैथमेटिकल इंडक्शन को लगाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, मैथमेटिकल इंडक्शन लगाने की कोशिश करते हैं कि जो मैथमेटिकल इंडक्शन है वो कैसे लगाते हैं, इसके बारे में हम देखते हैं। तो हमने कहा वन के लिए ट्रू है, टू के लिए ट्रू है, तो मान लेते हैं कि ये जो sequence है वो के के लिए ट्रू है, ठीक है। Let let this statement is true for true for k, मतलब के के लिए ट्रू का मीनिंग है कि अगर एक्स टू बड़ा एक्स थ्री से, इसके मतलब x k greater than x k plus one है। ये मैंने मान लिया, ये गिवन है, ठीक है। X k greater than x k plus one, इसको देख के देखिएगा यहाँ पे टू है, यहाँ पे ज़्यादा है, तो हमने इससे ज़्यादा मान लिया। अब हम क्या करें, हम इसको देखेंगे और इसी टाइप से बनाएंगे। देखिए अगर x k greater than x two है तो हमें यह पता चल रहा है कि वन अपॉइंट टू से डिवाइड करने में इनइक्वालिटी पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। अगर इनइक्वालिटी में एड डिवाइड करने पे पॉजिटिव क्वांटिटी से फर्क नहीं पड़ता है तो किसी भी पॉजिटिव क्वांटिटी से ऐड भी कर सकते हो तो भी इनइक्वालिटी में कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये हमारे लिए greater than x k plus one upon two और प्लस टू आ जाएगा। तो देखिए ये क्या बन गया, अगर आप अल्टीमेट देखें तो ये बन गया x k plus one, this implies x k plus one greater than x k plus two, ये एक्स के प्लस टू बन गया। तो हमारा इसके मतलब हमने ये दिखा दिया के के लिए ट्रू माना था और ये दिखा दिया कि फॉर के प्लस वन के लिए भी ये स्टेटमेंट ट्रू है। इसके मतलब x n is a decreasing sequence. तो मुझे यहां से मिल गया कि x n is a decreasing sequence. अच्छा, डिक्रीजिंग हो गया तो आपको खुशी हो जाना चाहिए क्योंकि डिक्रीजिंग sequence अगर मुझे मिला तो अब मेरा टास्क है दूसरा कि ये बाउंडेड बिलो दिखा दे। अगर आपने बाउंडेड बिलो दिखा दिया then the done. Okay, तो हम ट्राई करते हैं इसको बाउंडेड बिलो दिखाने की कोशिश करते हैं। तो हमारे पास सेकेंड बाउंडेड बिलो दिखाते हैं, तो बाउंडेड बिलो देखिएगा कैसे हम दिखाएंगे। तो बाउंडेड बिलो की अगर बात करते हैं हम यहाँ पे, सो बाउंडेड बिलो, तो वैसे मुझे पता है एक्स वन एट है, एक्स टू भी पॉजिटिव होगा, एक्स थ्री भी पॉजिटिव होगा, तो आप इस सेंस में भी कह सकते हो कि एक्स वन पॉजिटिव है, मतलब एक्स वन जो है वो ग्रेटर देन जीरो है, एक्स टू भी ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है, सो ऑन एक्स एन भी ग्रेटर देन जीरो होगा for all n belongs to natural number. तो जीरो से बाउंडेड बिलो भी है। आप ऐसे भी देख सकते हैं, आप दिखाना चाहें तो मैथमेटिकल इंडक्शन से दिखा भी सकते हैं कि ये बाउंडेड बिलो होगा। वैसे दिख रहा है तो जनरली हम लोग मैथमेटिकल ऐसे लिख देंगे कि एक्स वन ग्रेटर देन जीरो है, एक्स टू ग्रेटर देन जीरो है, x three greater than, x n greater than zero है, मतलब बाउंडेड बिलो है, ठीक है। अगर बाउंडेड बिलो हो गया तो हमारे लिए बहुत अच्छा हुआ। अगर ये बाउंडेड बिलो हो गया तो बाउंडेड बिलो हो गया तो बाई सीक्वेंस बाई एमसीटी क्या कहती है, by MCT implies sequence xn, xn is convergent। तो सीक्वेंस हमारे लिए कन्वर्जेंट हो जाएगा। So sequence xn is convergent sequence। अगर सीक्वेंस कन्वर्जेंट हो गया, अब मेरा टास्क केवल एक रह गया। हमने आपको यह दिखा दिया कि सीक्वेंस इंक्रीजिंग है, सीक्वेंस डिक्रीजिंग है और सीक्वेंस बाउंडेड बिलो है। That means by MCT saying that sequence is a convergent. Now how will find the limit? मेरा टास्क रह गया कि लिमिट कैसे फाइंड करें। देखिए मुझे पता है कि अगर एक्स एन एल पे कन्वर्ज करता है तो इफ एंड ओनली इफ इसका टेल सीक्वेंस भी कन्वर्ज करता है उसी लिमिट पे, x n tends to L. Okay, तो हम अगर इस स्टेटमेंट को उठा लेते हैं तो यहाँ पे हम अप्लाई कर देते हैं लिमिट दोनों तरफ, x n plus one equal to one upon two x n plus two, you will get L equal to L by two plus two, so two L, this implies twice L equal to L plus four, so L equal to three. Okay, so limit as three. That means that sequence xn, sequence xn converge to three. Okay, so sequence हमारा कन्वर्जेंट हो जाएगा। So very nice question. Uh, you can think about, uh, this question, and, uh, after then you can also think about how will solve by another method. हम इस क्वेश्चन को दूसरी मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन, अ, अभी हम जब तक मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम है इसलिए मैं कन्वर्जेंस से सॉल्व कर रहे हैं, इसलिए आप लोगों को बैठ के सोचना चाहिए मुझे क्या-क्या करना है क्वेश्चन पे। तो ऐसे क्वेश्चन ऑप्शन बन सकते हैं, जैसे क्वेश्चन में कई ऑप्शन हम बना सकते थे और वो ऑप्शन से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि हमारे पास कई ऑप्शन इसमें बन सकते थे कि नंबर वन, अगर मैं ये क्वेश्चन दे दूं और कह दूं देन, अगर मैं ऑप्शन बनाना चाहूँ तो देखिएगा कैसे ऑप्शन बनेंगे। यहाँ पे अगर मैं चाहूँ कि ऑप्शन बना दूं इसमें तो ऑप्शन बना के देखते हैं। अगर ये सीक्वेंस दिया है यहाँ तक देन, और मैंने अगर ऑप्शन बना दिए होते नंबर ए, ठीक है, x n limit equal to L equal to one, पहला ऑप्शन। दूसरा limit xn, limit xn equal to three, number C xn is divergent sequence, divergent sequence, और number D xn is monotonic. देखिए अगर मैंने ये ऑप्शन बनाए होते तो आपको अब तो आंसर पता चल गया, या हमने ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन आपके सामने बना दिया। तो देखिए अगर आप ऐसा बचना चाहेंगे, कुछ लोग ये सोच रहे होंगे यार मैं तो यहीं पे एल रख देते, एल इक्वल टू थ्री आ जाता, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर आप एल रखने से एल निकाल लिए तो वो सीक्वेंस कन्वर्जेंट ही होगा, ठीक है, ये भी जरूरी नहीं है। अगर कभी ऑप्शन आपके सामने डाइवर्जेंट लिख गया तो हो सकता हो ऐसा क्वेश्चन आपके सामने हो कि वो डाइवर्जेंट सीक्वेंस हो और आप एल निकाल दें तो वो गलत हो जाएगा। तो हम डायरेक्ट एल नहीं निकालेंगे, लेकिन अगर केवल कन्वर्जेंसी के ऑप्शन होते यहाँ पे तो हम डायरेक्ट एल भी फाइंड कर सकते थे और कह सकते थे कन्वर्जेंट है। लेकिन अगर मोनोटोनिसिटी देखनी है तो आपको बाय मैथमेटिकल इंडक्शन जाना ही पड़ेगा और आपको देखना ही पड़ेगा कि मैथमेटिकल इंडक्शन से ये सीक्वेंस हमारे लिए कन्वर्जेंट होगा। तो हमारे लिए यहाँ पे दो ऑप्शन सही है, ऑप्शन वन और ऑप्शन डी। ओके, सो यहाँ पे दो आंसर करेक्ट आंसर हो गए। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे लिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे दिया y one equal to root p where p greater than one, y n plus one equal to root p plus y n for all n belongs to natural number so that y n convergent, find the limit. Okay, इसको देखना है कन्वर्ज है और फाइंड द लिमिट, आपको उसको लिमिट भी फाइंड करनी है। तो देखिएगा हम कैसे फाइंड करेंगे इसकी लिमिट। तो सबसे पहले वाई वन है, फिर वाई एन प्लस वन है, तो हम आप मैथमेटिकल इंडक्शन से आराम से इसको शो कर सकते हैं कि ये जो सीक्वेंस है वो इंक्रीजिंग है। आपको ये दिखाना है कि ये बाउंडेड अबव भी होगा। अब किससे अबव होगा ये मुझे प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले हम देखते हैं कि हम इसको बाउंडेड इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग कैसे दिखाएंगे। यहाँ पे रूट पी है, ठीक है, बाई टू आप निकालिएगा, यहाँ पे आप एन इक्वल टू वन रख दीजिएगा तो आप आएगा पी प्लस और रूट पी प्लस आपको दिख रहा होगा कि बाई वन जो है वाई वन छोटा है और बाई टू बड़ा है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आराम से आप इसको कर सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद आपको बाय मैथमेटिकल से आप शो करेंगे कि के के लिए ट्रू है तो के प्लस वन के लिए भी ट्रू होगा, ठीक है, के प्लस वन के लिए भी ट्रू होगा। तो आप लेट कीजिएगा, let this statement true for the k, this statement statement true for k and prove that true for true for k plus 1, true for k plus 1, ये k plus 1 के लिए भी ट्रू होगा, ठीक है। तो हम बाई के प्लस वन को मान लेते हैं, रूट बाई के वहां पे रख देते हैं। तो देखिए ट्रू है किसके लिए, k के लिए, तो मतलब k plus one equal to p plus बाई के आ जाएगा, मतलब ये तो दिया है, मतलब आपको ये यहाँ पे दिया हुआ है कि y k minus one less than y k है। सिमिलर प्रोसेस है, जैसे मैंने बैक क्वेश्चन लगाया है तो आप यहाँ पे बाई के माइनस वन दिया है तो बाई के दिया गया है, आप पी एड कर दीजिए, इसके बाद रूट ले दीजिए क्योंकि पॉजिटिव है, रूट ले सकते हो, तो यहाँ पे बाई के प्लस वन के लिए भी ट्रू हो जाएगा। तो ये हम आपके लिए यहाँ पे छोड़ते हैं कि आप कैसे सॉल्व करेंगे। अच्छा ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके मुझे बताइएगा और मैं इस क्वेश्चन को दोबारा भी सॉल्व कर सकता हूँ। ठीक है, अब मेरे पास दूसरा टास्क है, वो दूसरा टास्क ये है कि इसको हम ये कैसे दिखाएं कि ये बाउंडेड है। ठीक है, देखिएगा यहाँ पे जब मैं आपने वाई वन लिखा, y one equal to root p, तो इंक्रीजिंग हुआ, y two is equal to हमारे लिए आया p प्लस रूट पी। ठीक है, अच्छा देखिएगा वाई वन जो है ये हमारे लिए और वाई टू जो लिखा है एक क्वांटिटी से ये बड़ा है, किस क्वांटिटी से हम मान लेते हैं ये बाउंडेड है वन प्लस टू रूट पी से। ठीक है, देखिए क्योंकि यहाँ पे रूट पी लिखा है, यहाँ रूट पी लिखा, अगर रूट पी कर दीजिएगा तो वन प्लस रूट पी मैंने अगर वैल्यू लिख दी है तो पक्का है ये वैल्यू बड़ी होगी। ठीक है, ये आपको गेस करना पड़ा कि ये root one plus root p बड़ा होगा। अच्छा, सिमिलर हमने मान लिया for, for k true statement. True का मतलब जो वाई के है वो लेस देन है one plus two root p, ये बड़ा है। ठीक है, आपको ये दिखा देना है कि k प्लस वन के लिए बड़ा है। अच्छा, कुछ लोगों का क्वेश्चन हो गया, सर आपने ऐसा क्यों दिखाया, आप less than one plus three root p भी कर सकते हैं, one plus four root p भी कर सकते हैं। ठीक है, हम ऐसा इसलिए कर लिए क्योंकि मुझे वैल्यू ये सबसे बड़ी दिख रही है, इससे वैल्यू बड़ी दिख रही है, इसलिए मैं ऐसा कर लिए। आप थ्री पी कर सकते हो, यहाँ फोर पी कर सकते हो, फाइव पी का रूट पी कर सकते हो, है ना, ऐसे कोई वैल्यू कर सकते हो। ठीक है, अच्छा हम बाई के बाई के यहाँ बन गया तो पी एड कर देते हैं। ठीक है, बाई के पी एड कर दिया तो वन प्लस पी प्लस रूट पी। ठीक है, आप इसका रूट ले लीजिएगा, आप जैसे रूट लेंगे, ठीक है, रूट की वैल्यू हो गई, ये वैल्यू फिर से बड़ी हो जाएगी वन प्लस रूट पी से, क्योंकि ये रूट के अंदर है, ये रूट के इनसाइड वैल्यू है और रूट के इनसाइड की वैल्यू फिर से रूट पी से रूट पी बड़ी हो जाएगी। इसके मतलब y k plus one less than one plus root p हो गया, फिर से रूट पी की वैल्यू बड़ी आ गई। ओके, इसके मतलब हमारे लिए जो वाई एन है वो बाउंडेड भी हो गया। अगर बाउंडेड हो गया, इंक्रीजिंग हो गया, बाउंडेड एबव हो गया, तो by convergence sequence saying that that sequence is a convergent sequence. So sequence is a convergent. Now my task is how will find the limit of that sequence. So my next task is how will find limit of that type of sequence. So, uh, limit is you can find the same way. Uh, we will find, uh, we will say that yn is equal to L And yn plus 1 equal to L. So here L equal to L square equal to P plus L. After then you can find the value of the L, you can find limit of P. But see that L square minus L minus P equal to 0. You can apply L equal to minus P minus 1 plus minus under root plus minus under root, uh, 1 minus 4p upon 2. Okay, अब देखिए यहाँ पे वैल्यू आ गई दो, L equal to 1 plus minus root 1 plus four P upon two. अच्छा, यहाँ पे दो वैल्यूज आ गई, एक आ गई प्लस और एक आ गई माइनस। अच्छा, जो प्लस वैल्यू है, जो माइनस की वैल्यू है, अगर माइनस की वैल्यू लोगे तो निगेटिव एल आ जाएगा। निगेटिव होगा नहीं क्योंकि वाई वन जो है हमारा पी जो है पॉजिटिव सीक्वेंस है सभी। इसके मतलब जो एल होगा वो एल होगा L equal to one plus one plus four P upon two. तो ये हमारा यहाँ पे आंसर होगा। B square minus four A C लगाने के बाद जो प्लस वाली वैल्यू होगी वो हमारा आंसर होगा, तो लिमिट कन्वर्जेंट होगा। तो हमारे लिए लिमिट कन्वर्जेंट होगा, सीक्वेंस कन्वर्जेंट होगा। अच्छा सीक्वेंस है, इसमें आप कहाँ पे आपको प्रॉब्लम आने वाली है ये भी हम आपको बता देते हैं। इस क्वेश्चन को कभी भी आप सॉल्व करेंगे तो आप मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग तो बहुत ईजी दिखा लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मोनोटोनिक इंक्रीजिंग दिखाने में, लेकिन बाउंडेडनेस दिखाने में प्रॉब्लम है, क्योंकि how will say that this is one plus root two P R root P R P, this is very difficult task to think about that one. हम कैसे थिंक करें कि ये बड़ी होगी वैल्यू, आप किसी से बड़ी वैल्यू करके आप root P P three P four P से बड़ी वैल्यू करके और उसको दिखाना था कि ये वैल्यू फोर पी या थ्री पी से बड़ी होगी। तो ये सीक्वेंस हमारे लिए, आप पी दिखा सकते थे, टू पी दिखा सकते थे डायरेक्टली। ओके, सो हमारे लिए ये एक सीक्वेंस कन्वर्जेंट सीक्वेंस हो गया और इसके पहले वाला भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस हो गया था। दोनों की मैंने लिमिट फाइंड की और दोनों में मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है, वो अप्लाई किया है मोनोटोनिक कन्वर्जेंस थ्योरम। ठीक है, तो नेक्स्ट वन मेरा अनाउंसमेंट है, uh, जो भी लोग लाइव क्लास करना चाहते हैं, चाहे क्लासरूम प्रोग्राम का, uh, में आना चाहते हैं, uh, ये मेरा JDI इंस्टीट्यूट Kanpur का सेंटर है, यहाँ से हम लाइव क्लास भी पढ़ाते हैं और क्लासरूम प्रोग्राम भी रन करते हैं। तो आप दोनों में से किसी भी को आप ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसके लिए यहाँ पे हम Mathematics से CSIR NET, JRF और GATE और IIT JAM की कोचिंग सेंटर है यहाँ पे, तो किसी को भी मुझे कांटेक्ट करना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं 7905390716। Thank you all, मैं जल्द ही आपको नेक्स्ट में मिलेंगे। Thank you very much.